वाइस, नमस्ते, आपका हमारे यूटूब चैनल MS Classes बाड़ बिर में स्वागत हैं, जैसा कि आपको विदिद है कि मैं आपको मैंस का 10th, 8th Class का सिलिबस पूर्ण करवाओंगा, इसके साथ साथ हमारे साथी संजे सर्जी भी आपको साइंस का सिलिबस करवाएंगे और बोर्ड की अच्छे से प्रेप्रेशन करवाएंगे, तो आज हम एक मैस का चप्र हैं, वेदिक मैस, जो काफसा 6, 7, 8, 9 में भी और 10 भी बोर्ड में भी आपका पहले ही चप्र हैं, जैसके मार्द्यम से आपन आज पहले ही एक टोपी सकते हैं, इस प्रकार की प्रस्नाओं को हमेसा ये ध्यान रखना कि आप संख्याओं की दो पार्ट होंगे, और उन संख्याओं में हमेसा देखना कि गुणा होगा तक दोनों संख्याओं आगे वाली सेम होगी, और पिछली संख्याओं जैसे आगे वाली यहां भी पांच ह और पीच्छे वाली दोनों संख्याओं का योग क्या होगा एक हो सकता है दस हो सकता है या हजार हो सकते हैं इस प्रकार की गुणों को हम एक अधिकर बूरण यानि पहले वाली संख्या को में एक अधिक करके उसका क्या करेंगे गुणा करेंगे जैसे पेच्छे वाली संख् दो और विया एक वटे दो मिलकर क्या बन जाएगा एक इसका मतलब इस प्रकार के प्रसंद आएंगे उसमें ही हम एका अधिकेंट पूरवेड द्वरा मल्टिप्लाई कर सकते हैं जैसा कि देखो आप पांच और पांस सिमिलर है तो इन संख्याओं में पांच के साथ आपका पांच का एक अधिद करके यानि उपर बिंद। ये वेदिक झृणित में इस आधिक को करते हैं एक पहले वाली संख्याओं कि उपर क्या कर देंगे हम ंग 8 कर देंगे जैसा कि पहले यकिति क्या कर तंगेख ईंगे अधिक महना धिनगे पिछले वाले जो संग्या है पिछे जो दूसरा पर्ट है 1 upon 2 multiply 1 upon 2 का सिधा गुणा कर लेंगे ठीक है जैसा कि 5 का गुणा हम यहां पास इन साथ ना करके किसके साथ कर रहे हैं 6 के साथ 6 पंजे अबलिक 1 upon 2 multiply 1 upon 2 हो जाएंगे तो अपना उत्र हो जाएगा 30 सई 1 upon यह अपना क्या हो गया उत्र अमेशा जिस प्रकार से जिस portion में अपना यदी विन के रूप में आए तो उत्र भी विन के रूप में ही देना है यदी इस प्रकार के प्रसन 10 मलों के रूप में आजाए तो आपको उसका उत्तर दसमलों में ही देना है देखो आगे चलते हैं और एक उदान और लेते हैं समझते हैं आई होप को आपको कुछन कुछ समझ आया होगा कि किस परकार से हम वेदिक के मेर्थ के किन संख्याओं का आप आसानी से का सकते हैं जैसे एक संख्या ले रहा हूं मैं जैसा कि अपनी किताब तैंत वाली में एक पसन है 31 सही 1 बटे 5 और दूसरे संख्या है 31 सही 4 बटे 5 जिसमें देखो 1 बटे 5 और 4 बटे 5 को जोड़िंगे तो टोटल एक बनेगा क्या बनेगा एक कितना हो जाएगा एक और आगे वाली संख्या है 31 और 31 जो की एक जैसी है दोनों सेमान है तो समान संख्या होगी तब अपन को एक आदिकन्स पूरवेन वाला फ़रू लगना अब 31 को हम करेंगे गुणा किसे 32 से एक अदी करके 31 यहां है 31 यहां है तो आप में इसमें से एक जोड़के इसके साथ बुणा कीजे और लगा दीजे पॉबली फिर एक बटे पांच के साथ बुणा करिए पिछले वाली संख्या चार बटे पांच का और 31 को 32 से बुणा करेंगे तो 32 एक अम 32 कितना 32 यहां से लगई 32 यह हो जाएंगे 64 और 32 च्याणवे च्याणवे और 3 कितने च्याणवे और 3 हो जाएंगे 99 तो यह आगे 912 पिछले वाला गुणा करें तो 4 एकं 4 और नीचे वाले 25 तो आप ओमली घटा दीजे 900 बुराणवे सही 4 बटे 25 अपना एंसर हो जाएगा अब आई होप कुछ न कुछ आपको समझ में आया होगा इसी प्रकार नेक्ष्ट और परसंद लेते हैं जिसमें पर क्या होगा या तो उनके योग क्या हो जाए पिछली वाली सेंख्याओं का योग 10 हो जाए यह अपने 5 5.5 5 बुमा 5 5.5 5.5 पांस के बाद में 5 5 दोनों को दोड़ दिंगे 55 और 55 और 5 5 चाया झाओ नब जाएगा अदा और आदा ये बन जाएगा आगे वाली संख्या पॉंट्ट से पहले पांच-पांच है पांच-पांच है निट्टि का योग कितना हो गया एक पीछे वाली समान है पर पिछली संक्याइं कैसी है योग करने पर क्या बंद रहा है एक तो 0.5 गुणा 0.5 गुणा 0.5 के साथ गुणा कर लीजिए अब इधर तो 5 का साथ से किया चाप पंजे तीस आज का 5 से गुणा किया तो दस मलों 2 5 हो जाएगा कितना आगे 0 बले लगा दीजिए क्या हो गया कि अब इसको अब लीग अटा कि आप क्या कर दोगे तीस अब लीग अटा दीजिए यहां 0 लगाओ तो मत लगाओ यहां 0 नहीं लगाना है सीधा यहां 0.5 का 0.5 के साथ जैसा कि आप गुणा प्हेले भी सीख चुके है कि 2 पाइंट के बाद एक अंक दोनों साइड है तो आपन को दो अंक सोड़के पॉइंट लगाना और शीदा गुना करने ना पांच को पांच से क्या तो पच्चिस तो अपर इस परकार अपना उत्र हो गया पीस दस मलो दो पांच अब आगे चलते हैं इसके अनुसार दूसरा एक परसन लेते हैं जिसमें अपन को परसन में टेसender Twitter योग पिछले वली संख्याओं का योग पस्यों पिफ्ले वली संख्याओं का योग पस्ट सोगा कितना होगा रस itemsz इशウ 셋 åt पिछले वलिशेठ्या जैसे देदिया गिफें तेरारवं फड़ें सेंधाय एंटू 707 है पिछली संख्याओं दोनों का यूग कितना बन रहा है दस क्या बन रहा है दस तो आए चलते हैं इस प्रकार का परसंद आजाएगा तो भी उसमें आपने क्या लगाएंगे कौन सा नियम लगाएंगे एका अधी के पूर्वन मल्टिप्लाई का दस को किसे गुणा करेंगे दस के से एक अधीक यानि 11 का गुणा करेंगे अबलिक तीन के साथ किसका गुणा करोगे साथ का दिद दीजिए 110 11 का गुणा 110 और साथी 21 अब गुपभू आ रहा है वैसे वैसे दिख दीजिए 1170 21 क्या देगा इन दोनों की मल्टिप्लाई I hope आपको कुछ समल में आ रहा ह हैं तो लाइक करके कमेंट करके बताइए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर लाइक चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें आप हमार साथ बने रहें हम और भी आपको इस तरह के वीडियो और टोपी करवाते रहेंगे और जैहिन जैवाद